ठंडे ठंडे इस बारिश के मौसम में आज मैं आपको गर्मा गर्म मसाला वाली चाय बना के पिलाती हूँ। बारिश में चाय पीने का मज़ा ही कुछ और होता है। सबसे पहले तो हम एक मज़ेदार खुशबूदार चाय का मसाला बनाने वाले हैं, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चाय का मसाला बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में हमें लेना है इलायची, उसके बाद लेना है लौंग, उसके बाद लेनी है दालचीनी और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च यानी कि Black Pepper Corn. अब आने वाला है हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट यानी कि सौंफ। सौंफ ठंडक देने का काम करती है, इसलिए सौंफ को ज़रूर ऐड करना चाहिए। उसके बाद मैंने ऐड किया है एक बड़ी वाली इलायची और एक आधा Nutmeg यानी कि जायफल। अब लो फ्लेम पे सभी चीज़ों को एक मिनट तक हल्का सा हमें भून लेना है। ज़्यादा भूनना नहीं है, सिर्फ खड़े मसालों में से मॉइस्चर निकल जाए तब तक हमें एक मिनट या आधे मिनट के लिए रोस्ट करना है। याद रखिए आंच आपको धीमी रखनी है, अदरवाइज आपके मसाले जल जाएंगे और आपकी चाय का मज़ा खराब हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे सभी मसालों की मात्रा एक समान रखी है। इसमें कोई भी चीज़ आपको पसंद ना हो तो उसे आप स्किप कर सकते हो, या फिर किसी चीज़ का स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आपको पसंद हो, यानी कि सपोज़ आपको इलायची या दालचीनी का फ्लेवर ज़्यादा पसंद हो तो उस चीज़ की मात्रा आप बढ़ा सकते हो। एक और बात, इस स्टेज पे आप यहाँ पे थोड़ा सा सौंठ या सौंठ पाउडर इसमें ऐड कर सकते हैं। सौंठ पाउडर रेडीमेड मिलता है, वो भी आप ले सकते हैं, घर पे भी बना सकते हैं। लेकिन मुझे चाय में फ्रेश जिंजर का फ्लेवर पसंद है, इसलिए मैंने यहाँ पे मसालों में सौंठ पाउडर ऐड नहीं किया है। मैंने यहाँ पे चाय का मसाला हल्का सा दरदरा पीसा है। आप चाहे तो एक फाइन या महीन पाउडर भी बना सकते हैं और इसे आप एयर टाइट कंटेनर में भर के लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। अब बारी है चाय बनाने की। तो चाय बनाने के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी लिया है। वैसे तो मुझे बिना पानी वाली सिर्फ दूध की चाय पसंद है, लेकिन चाय में पानी होता है, इसलिए आपको दिखाने के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे चाय पत्ती। अब थोड़ा सा चाय पत्ती का कलर आ जाए तब तक इसे पका लेते हैं या थोड़ी देर के लिए उबाल लेते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दूध। उसके साथ ही अब हम इसमें ऐड करेंगे तुलसी के पत्ते। साथ में मैंने थोड़ा सा रोज़ पेटल ऐड किया है। फ्रेश या ड्राई जो भी आपके पास रोज़ पेटल अवेलेबल हो वो आप ले सकते हो। अब फाइनली इसमें चीनी ऐड करनी है। मैं भूल जाऊँ उससे पहले चीनी ऐड कर देते हैं। कभी-कभी वीडियो बनाते वक्त कुछ कुछ चीज़ें मैं ऐड करना भूल जाती हूँ। अब कद्दूकस किया हुआ अदरक ऐड कर देते हैं। अब चाय को अच्छे से उबलने देते हैं। याद रखिए चाय थोड़ी उबल जाए उसके बाद ही हमें अदरक ऐड करना है, अदरवाइज आपकी चाय फट जाएगी।
अब चाय अच्छे से पक चुकी है तो फाइनली अब चाय का मसाला ऐड कर देते हैं। हम चाय का मसाला एकदम लास्ट में ऐड करते हैं ता-, ताकि लंबे समय तक मसालों की खुशबू चाय में बरकरार रहे। चाय तो हमारी बहुत बढ़िया बनी है, अभी से मेरा तो पीने का मन कर रहा है। और चाय कम्प्लीटली बन के तैयार हो चुकी है तो गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं। कौन कहता है चाय हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है? मेरे हिसाब से तो आप मेरी तरह चाय में तुलसी, अदरक, इलायची, लौंग, दालचीनी वगैरह डाल के चाय बनाएंगे तो आपकी चाय एक हर्बल टी या फिर आयुर्वेदिक चाय बन के तैयार हो जाएगी, जो हेल्थ को बिल्कुल नुकसान नहीं करेगी। इस चाय में अनहेल्दी एक ही चीज़ है, वो है शुगर। तो आप अपनी हेल्थ को ध्यान में रखते हुए शुगर की मात्रा कम रखें या फिर शुगर की जगह पे आप हनी या फिर जागरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर कभी मैं आपको गुड़ वाली चाय बना के भी दिखा दूंगी। तो आपको मेरा आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए। और आप भी बारिश के मौसम में मेरी तरह इस तरह से मसाला वाली चाय बना के पिए, एंजॉय कीजिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।